So hello everyone, welcome to Let's Discover It. This is Arya Singh and today we will discuss about the frictional factor of frictional force part three. Okay, तो पिछले वीडियो में मैंने आपको बताया था कि इस वीडियो को आज हम पूरी अच्छे तरीके से कंप्लीट कर देंगे। तो मैं आपको एक्टिविटी मैंने पिछले वीडियो में बताया है, तो अभी मैं आपको बस रीड करके जो इसकी सॉल्यूशन के लिए जो हमें ऑब्जर्व करने के लिए यहाँ पे बताया गया है तो वो बताती हूँ। देखिए यहाँ पे आपको ज़्यादा कुछ नहीं बताया गया, बस ये बताया गया कि जो फ्रिक्शन होता है वो सरफेस टू सरफेस क्या होता है, वेरी करता है। कैसे वेरी करता है मैंने सारी चीज़ें आपको उस वीडियो में बताई है। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा तो आपको जाके वो वीडियो देखना होगा, क्योंकि वो बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है और सब एक दूसरे से इंटरकनेक्ट होते हैं, साइंस एक दूसरे से इंटरकनेक्ट करता है। चलिए देखिए, मैं हमने एक टेबल लिया है जहाँ पे हमने एक स्लाइड सरफेस एक तरह से फॉर्म किया है। यहाँ से हमने एक सेल को रोल कराया, तो ये रोल करते करते टेबल पे यहाँ जाके रुक गया, लेकिन अगले में हमने यहाँ पे एक क्लॉथ बिछाया है तो यहीं पे हमारा रुक गया। क्यों? तो क्योंकि यहाँ पे इंटरलॉकिंग्स जो थी वो ज़्यादा थी इसलिए, और कोई बात नहीं थी, और वो थोड़ा हमारा स्मूथ सरफेस था। चलिए आज हम यहाँ से पूरा कंप्लीट कर रहे हैं। We see that friction is caused by the interlocking और irregularities in the two surface. हमने देखा कि जो फ्रिक्शनल फोर्स है वो काउज होता है, क्यों? क्योंकि जो हमारा सरफेस होता है वहाँ पे बहुत सारी इंटरलॉकिंग्स होती हैं। अगर इंटरलॉकिंग होती है ज़्यादा तो वो जो सरफेस है उस सॉरी जो ऑब्जेक्ट है उसमें भी हमारी इंटरलॉकिंग्स है, दो दोनों इंटरलॉकिंग्स एक दूसरे से इंटरलॉक कर जाती हैं तो उससे दिक्कत होती है। It is obvious that the force of friction will increase if the two surface are pressed harder. देखिए अब आप बोलोगे कि जैसे आ, अब जब जब फोर्स ऑफ फ्रिक्शन एक दूसरे से इंटरलॉक हो रहे हैं और उन्हें हम जब इधर और इधर से प्रेस करेंगे, ठीक है, तो वो एक दूसरे से ज़्यादा हार्डली इंटरलॉक होंगे, ठीक है। अगर हम दोनों तरफ से इसे प्रेस करेंगे तो ये जैसे इतना में इंटरलॉक थे, ये और पास आके, मैं आपको फिगर बना के बताऊं तो कुछ ऐसे करके इंटरलॉक हो जाएंगे, कुछ इतने पास, तो जैसे ही हम इन्हें प्रेस करेंगे तो बस वही चीज़ यहाँ पे बोली जा रही है। अब देखिए आपको एक मेट को जिस अगर आप एक मेट लेना है उस पर आपको ऐसे ही उसे खींचना है तो आप उसे ईजिली खींच लोगे, लेकिन अगर कोई आदमी उस पर बैठ जाएगा तो मैट का जो ये है हमारा सरफेस, ये है हमारा ज़मीन का सरफेस, जैसे ही इस पर कोई आदमी बैठेगा क्या होगा मैं आपको बताती हूँ। जैसा कि देखिए ये है हमारा मैट का सरफेस, ये है हमारा, ये वाला है हमारा रूफ का। अब क्या करना है सिंपली यहाँ से अब हमें इसको प्रेस करना है, दोनों तरफ से हम इसे कुछ ऐसे प्रेस करेंगे तो अब क्या होगा कि ये जो सरफेस है आपस में कुछ ऐसे करके इंटरलॉक हो जाएंगे और फिर हम उस चीज़ को एक तरह से बोले मूव करने में हमें थोड़ी सी प्रॉब्लम तो होगी ही, मैंने आपको बताया था।
फिगर फिगर 12.6 में एक बॉक्स को जो हम मूव करा रहे हैं उससे आपको ये चीज़ समझना है। अब देखिए, the force required to overcome friction at the instant an object start moving from rest is measured as static friction. देखिए, वो फोर्स जो हम लगाते हैं फ्रिक्शनल फोर्स, वो एक फोर्स जो एक फ्रिक्शनल फोर्स ही है जो हम किसी स्टैटिक ऑब्जेक्ट पे लगाते हैं उन्हें रेस्ट से मूव कराने के लिए, उसे हम स्टैटिक फ्रिक्शन कहते हैं, ठीक है। अब ऑन द अदर हैंड, दूसरे हाथ की तरफ देखें, यानी दूसरे तरह से वो फोर्स जो keep the object moving with same speed, अब वो फोर्स की बात कर रहे हैं जो जो ऑब्जेक्ट होता है उसे रिक्वायर्ड करती है, यानी कीप मूविंग, मूविंग रहने के लिए सेम स्पीड पे, तो वो होता है हमारा स्लाइडिंग फ्रिक्शन में। मैंने भी आपको दो बताया है, एक मैंने आपको स्टैटिक फ्रिक्शन बताया है, दूसरा मैंने आपको स्लाइडिंग फ्रिक्शन के बारे में बताया है। इन दोनों चीज़ों को आपको अच्छे से ध्यान रखना है। When the box starts sliding, the contact point of its surface do not get enough time to interlock with the contact point on the floor. तो देखिए, अब स्लाइड करने की बात है, तो जब हम कोई भी चीज़ को स्लाइड कराते हैं तो उनका जो कॉन्टैक्ट पॉइंट हो, पॉइंट होता है, यानी जो पॉइंट इंटरलॉक होगा, उन्हें टाइम नहीं मिलता है इंटरलॉक होने का और वो ईजिली नीचे फ्लोर तक आ जाते हैं। So the sliding friction is slightly smaller than static friction, इसलिए जो स्लाइडिंग फ्रिक्शन है वो छोटा है, स्लाइडिंग फ्रिक्शन छोटा है स्टैटिक फ्रिक्शन से। सारी चीज़ें आपको आशा करती हूँ समझ में आ रही होगी। अगर आप नहीं समझ रहे तो you are freely to ask in comment section below. Friction and you find it somewhat easier to move the box already in motion that to get it started. देखिए अब क्या बोला जा रहा है यहाँ पे, स्टैटिक सॉरी स्टैटिक फ्रिक्शन, और आप ये आप ईजियर एक तरह से अगर एक बॉक्स को आप हाथ से पुश करके उसे आगे दे पहले ढकेल रहे हो तो उसमें आपको ज़्यादा फोर्स लग रहा है, वो रेस्ट पे था, हमने उसे मूव कराया, वहाँ में हमने static force I mean static friction को एक्ट किया है। लेकिन अगर हम उसे रोल कराएँ या फिर हम उसे स्लाइड कराते हैं तो जो टाइम रिक्वायर्ड है वहाँ पे इंटरलॉकिंग्स को एक तरह से इंटरलॉक होने के लिए, वो टाइम उन्हें नहीं मिल पाता है, वो इंटरलॉक नहीं हो पाते और फ्रिक्शन वहाँ पे एक तरह से हम फ्रिक्शन को रिड्यूस कर देते हैं और ईजिली जो ऑब्जेक्ट है हमारा वो स्लाइड कर जाता है, रोल कर जाता है और कम फोर्स में, ठीक है। चलिए ये चीज़ आपको समझाना था, तो दिस विल बी कंप्लीटेड. तो जो एक फ्रिक्शन है वो एक नेसेसरी ईविल भी है, दुश्मन भी है बहुत ही बड़ा हमारा, बहुत सारी चीज़ों से एक तरह से बोलें तो हानि भी पहुंचाता है हमें ये। तो अगर ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करिए, शेयर करिए अपने फ्रेंड के साथ और चैनल को भी सब्सक्राइब करिए। From this side Arya Singh, thank you.